नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र करता हूं आपका बहुत बहुत स्वागत आपके अपने YouTube channel D C mobile solution पे। दोस्तों हमारे पास आज सेट आया हुआ है एफ इकतालीस टी, ठीक है, जियो का एफ इकतालीस टी मॉडल है ये, और इसको हमें फ्लैश करना है। ये प्रॉब्लम क्या आ रही है इसमें, ये हैंग ऑन लोगो हो रहा है, मतलब लोगो से जो है आगे नहीं बढ़ रहा है, ठीक है। तो चलिए इसको फ्लैश करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको वो सारी ज़रूरी बातें बताने वाला हूं जो इस मोबाइल को फ्लैश करते समय आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। कोई भी एरर आपको नहीं आएगी, सारी एररों के बारे में बताता जाऊंगा। तो ये फाइल है, इसको आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। डाउनलोड करने का भी मैं आपको एक तरीका बता दूं कि यहाँ पे जब आप अपने ब्राउज़र में यहाँ सर्च मारेंगे एफ इकतालीस टी Flash file, ठीक है, सबसे जो पहली वेबसाइट खुलेगी दोस्तों वो रिपेयर my mobile की खुलेगी। तो चलिए हम सर्च मार के देखते हैं। तो यहाँ ये खुल गई है, रिपेयर my mobile की वेबसाइट जो है खुल गई है, repair my mobile dot in. तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, आपको ये जो लेटेस्ट वाली फाइल है, ये जो लास्ट में एक सौ उन्नीस लिखा हुआ है, आपको ये वाली फाइल जो है डाउनलोड करनी है। ये नीचे जो बाकी फाइलें हैं आठ सौ अठारह वगैरह, जो नीचे और भी लिंक आपको मिलेंगे, लेकिन आपको वो फाइल जाके जो है डाउनलोड नहीं करनी, क्योंकि उससे आपका यही प्रॉब्लम आती रहेगी, क्योंकि ये पुरानी फाइल है। आगे आने वाले समय में भी दोस्तों जब ये फाइल पुरानी हो जाएगी फिर भी आप इसी तरीके से लेटेस्ट फाइल को जो है डाउनलोड करें और इस तरीके की आपके जिप फाइल आएगी, उसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। तो इस तरीके का जो फोल्डर बना हुआ आएगा आपके पास, तो इस फोल्डर को ओपन करिए। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे वही सारी चीज़ें यूज़ करनी है जो इस फाइल में आपको दी गई हैं। कहीं आप कोई और S P D upgrade tool जो है यूज़ मत करना, उसमें को बहुत सी एरर जो आती हैं, एक कॉल प्रोवाइडर पता नहीं क्या क्या एरर आ रही थी, मैंने करी थी यूज़, तो फोर पॉइंट ज़ीरो और कोई भी अगर लेटेस्ट वर्जन भी कर रहे हैं तो उसमें भी जो है एरर आएगी, लेकिन ये सेवनटीन सेवनटीन पॉइंट ज़ीरो इससे आपको फ्लैश करना है और आपको कोई भी एरर नहीं आएगी, इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। तो हम अपग्रेड टूल को रन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये रन हो चुका है। अब हमें वो जो फाइल है उसको जो है सिलेक्ट कर लेना है जो डेस्कटॉप पे है। ये सारी चीज़ें तो बेसिक हैं, आप इन चीज़ों को समझ पा रहे होंगे अगर आप मोबाइल फ्लैशिंग करते हैं तो। मैं आपको जो ज़रूरी बात है आपको बता दूं कि इस इसी फ्लैश टूल से आपको फ्लैश करना है, सेवनटीन पॉइंट ज़ीरो वर्जन से, आपको किसी और वर्जन से फ्लैश नहीं करना है। अगर आप फ्लैश करेंगे तो आपके सामने एरर शो होगा, तो उस एरर से बचने के लिए आपको इसी फ्लैश टूल से जो है इसको इसी अपग्रेड टूल से जो है इसको फ्लैश करना है, ठीक है। आपके कंप्यूटर में एसपीडी ड्राइवर इंस्टॉल होना ज़रूरी है। मैंने एक वीडियो बना रखी है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आपको ऑल ड्राइवर पैक दिया गया है, वहाँ से जाके पूरे ड्राइवर अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लीजिए और अपने लैपटॉप में उनको सेव करके रख लीजिए, ठीक है। आप जब अपना लैपटॉप वगैरह फॉर्मेट मार लेते हैं तो बहुत दिक्कत आती है सारे ड्राइवर्स को इकट्ठा करने के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी जो फाइल है वो सिलेक्टेड हो चुकी है। अब हमें यहाँ इसको ओके पे यहाँ पे जो थर्ड नंबर का जो आइकॉन है राइट का, इसको टिक कर देना है और अपने मोबाइल को जो है कनेक्ट करना है। इसकी दोस्तों बूट की है वो एक है, ठीक है, वन की जो है इसकी बूट की है, इसको प्रेस करके आप जो है अपने मोबाइल को कनेक्ट कर लीजिए।
तो ये हमारा मोबाइल जो है कनेक्ट, यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा। ये देखिए, तो यहाँ हमारा मोबाइल जो है कनेक्ट हो चुका है। और <clears throat> मैं आपको बता दूं, अगर आप कोई भी जियो का मोबाइल फ्लैश कर रहे हैं तो जब भी रिपेयर my mobile से जो है आप फाइल डाउनलोड करिए और उसमें जो है लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करिए। नीचे भी लिंक दिए होते हैं, जो ओल्ड फाइल होती है उनको जो है डाउनलोड आपको नहीं करना है, क्योंकि उससे हैंग ऑन लोगों की प्रॉब्लम आती ही आती है। तो इस चीज़ से आपका एक सॉल्यूशन हो गया होगा कि आफ्टर फ्लैशिंग के बाद आफ्टर फ्लैशिंग के बाद भी आपको जो हैंग ऑन लोगों की प्रॉब्लम आती है वो क्यों आती है, क्योंकि आप उसको ओल्ड फाइल से जो है फ्लैश कर देते हैं, या आप यूट्यूब पे वीडियो देख के उनके लिंक देख के वहाँ से जो है उसको फ्लैश कर देते हैं, तो इस वजह से वो दिक्कत दिक्कत आती है। तो यहाँ दोस्तों हमारा जो मोबाइल कम्प्लीटली जो है फ्लैश हो चुका है। तो इस तरीके से आप भी अपने मोबाइल को बहुत आसानी से विदाउट एनी एरर फ्लैश कर सकते हैं। तो यार वीडियो को बिल्कुल लाइक कर देना, अगर आपका इससे वीडियो को काम हो जाए, पहले जाके फ्लैश करना उसके बाद जाके लाइक करना, ठीक है। तो इसको देखते हैं ऑन करके कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो दोस्तों ये ऑन हो रहा है और ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इस वजह से मैं जो है आपको कंप्लीट ऑन करके नहीं दिखा रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दबा दो बेल आइकन को, ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।